हेलो फ्रेंड, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में मैं आप लोगों को Jharkhand के करंट अफेयर्स का क्लास लेने वाली हूँ। ये उन सारे स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो जाता है जो जेपीएससी और जेएसएससी सीजीएल की तैयारियों में लगे हैं। Jharkhand के करंट अफेयर के इस क्लास में मैं आप लोगों को 2020 के July मंथ के करंट अफेयर्स कराऊंगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये करंट अफेयर्स हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और लेते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है कि Jharkhand के किस जिले में देश का पहला national institute of advance manufacturing स्थापित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा रांची। Jharkhand के रांची जिले में देश का पहला national institute of advance manufacturing स्थापित किया जा रहा है। अब थोड़ा हम लोग इसके डिटेल को भी जान लें। देश का पहला national institute of advance manufacturing Ranchi में स्थापित किया जाएगा। यहाँ पर सुपर क्रिटिकल उत्पादन पर शोध होगा। चीन से विवाद होने के बाद टूल तकनीक और हाईटेक सामग्री की आपूर्ति में आने वाले गैप को इसके जरिए घटाने की कोशिश की, की गई है। तो national institute of advance manufacturing की स्थापना कहाँ होगी? तो ये होगी रांची में। अगला प्रश्न है कि कुडुक भाषा का पंद्रहवां राष्ट्रीय सम्मेलन 30 अक्टूबर को कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो कुडुक भाषा का पंद्रहवां राष्ट्रीय सम्मेलन 30 अक्टूबर को दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। और थोड़ा सा हम लोग इसके डिटेल को जानें कि भा-, कुडुक भाषा का पंद्रहवां राष्ट्रीय सम्मेलन 30 अक्टूबर से 1 नवंबर तक Indian social institute of Lodhi road, जो कि नई दिल्ली में है, यहाँ पर आयोजित किया जाएगा। तो कहाँ कुडुक भाषा का पंद्रहवां राष्ट्रीय सम्मेलन 30 अक्टूबर से कहाँ आयोजित होने वाला है? तो ये आयोजित होगा दिल्ली में। लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि सीबीएसई ने शिक्षकों और विद्यार्थियों को डिजिटल सेफ्टी की ट्रेनिंग दिलाने के लिए किस संस्थान के साथ करार किया है? तो ये है फेसबुक। कि सी-, फेसबुक के साथ सीबीएसई ने शिक्षकों और विद्यार्थियों को डिजिटल सेफ्टी की ट्रेनिंग दिलाने के लिए करार किया है। फेसबुक के साथ ये करार हुआ है, फेसबुक और सीबीएसई के बीच में। थोड़ा हम लोग इसकी व्याख्या भी जान लेते हैं। सीबीएसई ने शिक्षकों और विद्यार्थियों को डिजिटल सेफ्टी की ट्रेनिंग दिलाने के लिए फेसबुक के साथ करार किया है। इस ट्रेनिंग के पहले चरण के लिए रजिस्ट्रेशन 6 July से शुरू हो गया है और जो प्रोग्राम हो, शुरू होने वाला है वो 10 अगस्त से शुरू हो जाएगा। ट्रेनिंग प्रोग्राम एक सप्ताह का होगा। पहले चरण में 10,000 शिक्षकों को इंटरनेट पर आने वाली चुनौतियों को लेकर के प्रशिक्षित किया जाएगा और साथ ही साथ 10,000 विद्यार्थियों को भी डिजिटल सेफ्टी के बारे में प्रशिक्षण दिया जाएगा। और आने वाले समय में प्रशिक्षकों की, मतलब जो प्रशिक्षण लेना चाहते हैं, उनकी संख्या में बढ़ोतरी कर दी जाएगी।
तो ये सीबीएसई का किसके साथ करार हुआ है? फेसबुक के साथ। और क्यों करार किया गया है? तो शिक्षकों और विद्यार्थियों को डिजिटल सेफ्टी की इसमें ट्रेनिंग दी जाएगी। और ये प्रोग्राम कब से स्टार्ट हो जाएगा? तो 10 अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा और इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है। कब से? तो 6 July से इसका रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो गया है। लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि Jharkhand राज्य के कांग्रेस अध्यक्ष सह वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर रामेश्वर उरांव के द्वारा प्रत्येक पंचायत में कितने चापाकल लगाए जाने की घोषणा की गई है? तो Jharkhand राज्य के ये कांग्रेस अध्यक्ष हैं कौन? तो डॉक्टर रामेश्वर उरांव। और साथ में ये सह वित्त खाद्य आपूर्ति मंत्री भी हैं डॉक्टर रामेश्वर उरांव। तो इनके द्वारा घोषणा की गई है कि प्रत्येक पंचायत में पाँच पाँच चापाकल लगाए जाएंगे। अगला प्रश्न है कि 5 July 2020 में Jharkhand राज्य में सोलर सिटी की घोषणा की गई है। इसके लिए किस संस्थान को सोलर सिटी को विकसित करने का निर्देश किया दिया गया है? तो July 2020 में Jharkhand राज्य में एक शहर को सोलर सिटी बनाने की घोषणा की गई है और इसके लिए किस संस्थान के साथ आ, सोलर सिटी को विकसित करने के लिए निर्देश दिया गया है, किस किस संस्थान को ये निर्देश दिया गया है कि वो सोलर सिटी विकसित करे? तो ऑप्शन ए है बिजली वितरण निगम, ऑप्शन नंबर बी है जेरेडा, ऑप्शन नंबर सी है दोनों और ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा दोनों, बिजली वितरण निगम और जेरेडा दोनों को ही सोलर सिटी को विकसित करने का निर्देश दिया गया है। दोनों सम्मिलित रूप से इसके लिए कार्य करेंगे। थोड़ा सा हम लोग इसकी व्याख्या देख लें। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने Jharkhand में एक शहर को सोलर सिटी बनाने की मंजूरी दी है। किसने मंजूरी दी है? तो केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने ये मंजूरी दी है कि ये सोलर सिटी बनाया जाएगा Jharkhand के किसी एक शहर को। इसके लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand बिजली वितरण निगम और जेरेडा को एक सोलर सिटी विकसित करने का निर्देश दिया है। इसके अंतर्गत सोलर सिटी के सभी घरों के छत पर roof top solar power plant लगाया जाएगा और घर के मालिक जो होंगे वो ज़रूरत के आधार पर इसके बिजली का इस्तेमाल करेंगे और जो बची हुई बिजली होगी वो बिजली वितरण निगम को ग्रिड के माध्यम से इसको बेच देंगे। पावर प्लांट परती ज़मीन पर भी जो लगाई जाए, जो परती ज़मीन है वहाँ पर भी ये पावर प्लांट लगाया जाएगा। अगर अतिरिक्त बिजली की कीमत जो होगी वो विद्युत नियामक बोर्ड के द्वारा निर्धारित टैरिफ के अनुसार मकान मालिक को भुगतान की जाएगी। जो अतिरिक्त बिजली जो उत्पादित होगा और उसका जो कीमत होगा अतिरिक्त बिजली का वो विद्युत नियामक बोर्ड के द्वारा निर्धारित टैरिफ के के अनुसार मकान मालिक को ये मिलेगा। तो ये थोड़ा व्याख्या हो गया इसके बारे में क्या है। तो Jharkhand राज्य में किसी एक शहर को सोलर सिटी बनाने की घोषणा की गई है। अब उस शहर का चयन किया जा रहा है। किस शहर का चयन किया जाएगा आने वाले समय में ये पता चलेगा। अगला प्रश्न है कि राज, राज्य सरकार ने कोरोना के कारण खनिजों पर कोविड 19 सेस लगाने संबंधित गजट अधिसूचना जारी की है। Jharkhand mineral bearing land cess ordinance ordinance 2020 की सहमति मिलने के बाद कोयले के डिस्पैच पर कितने रुपए प्रति मीट्रिक टन की दर से वसूली की जाएगी? तो कोयले के डिस्पैच पर दस रुपये प्रति मीट्रिक टन की दर से वसूली की जाएगी। कितने रुपए? तो दस रुपये प्रति मीट्रिक टन की दर से वसूली की जाएगी। थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में जानें, क्योंकि ये सेस जो लगाई जा रही है कोविड नाइन्टीन सेस जो लगाई जा रही है, वो केवल कोयले पे नहीं लगाई जा रही है। लौह लौह अयस्क मतलब आयरन ओर पे भी लगाई जा रही है मैंगनीज पर भी लगाई जा रही है, और फिर को, कोयला पर भी लगाई जा रही है। तो ये किस तरीके से अब हम लोग ये देखेंगे। Jharkhand पिछले दिनों आर्थिक संकट से उबरने के लिए यह कदम उठाया है। इसके अंतर्गत निम्न कदम उठाए गए हैं। कोयला पर दस रुपये प्रति मीट्रिक टन, आयरन ओर पर बीस रुपये प्रति मीट्रिक टन, मैंगनीज पर पाँच रुपये प्रति मीट्रिक टन की दर से ये वसूली की जाएगी। गजट का प्रकाशन की तिथि 6 July 2020 से यह एक्ट प्रभावी हो जाएगा, यानी कि 6 July से यह एक्ट जो है वो प्रभावी हो गया है और इस तरीके से ये सेस लगाया जाएगा। तो कोयले से भी पूछा जा सकता है प्रश्न, आयरन ओर और मैंगनीज से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसीलिए मैंने इसे व्याख्या में शामिल कर लिया है। अब हम लोग अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है कि कोरोना से बचने के लिए Jharkhand के किस संस्थान के द्वारा कैश सैनिटाइजर मशीन July 2020 में बनाई गई है? तो Jharkhand का वो कौन सा संस्थान है जिसने कोरोना से बचने के लिए कैश सैनिटाइजर मशीन बनाई है और इसी July 2020 में? तो इसका आंसर हो जाएगा बीआईटी बीआईटी पॉलिटेक्निक के यांत्रिक अभियंत्रण संस्थान के द्वारा। बीआईटी पॉलिटेक्निक के अभियंत्रण संस्थान के द्वारा ये बनाई गई है। चलिए थोड़ा सा हम लोग इसके डिटेल को जानें। कैश सैनिटाइजर मशीन बनाने में steel sheet, bulb, slider, aluminium handle handle, wire, electricity सब इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है। और इस मशीन को बनाने में अब्दुल माजिद तथा राजकुमार महतो का सहयोग रहा है। अगला प्रश्न है कि July 2020 में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय ने बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कृषि वैज्ञानिकों के शोध के अनुसार Jharkhand के कितने प्रतिशत खेती योग्य भूमि अम्लीय हो गई है? एक बार और मैं ये प्रश्न रीड कर देती हूँ कि July 2020 में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कृषि वैज्ञानिकों के शोध के अनुसार Jharkhand के कितने प्रतिशत खेती योग्य भूमि अम्लीय हो गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा छियालीस प्रतिशत भूमि Jharkhand की खेती योग्य भूमि वो अम्लीय हो गई। जो खेती योग्य भूमि है छियालीस प्रतिशत भूमि वो अम्लीय हुई है।
अगला प्रश्न है कि चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 यहाँ होना चाहिए, प्रिंट मिस्टेक है, इसको आप लोग सही कर लेंगे। चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 के झारखंड बजट के आकार में कितने करोड़ रुपए की कटौती की आशंका है? तो इसका आंसर हो जाएगा दो हज़ार सात सौ छप्पन दशमलव नौ छः करोड़ रुपए की कटौती की जाएगी 2020-21 के बजट के आकार में। थोड़ा सा हम लोग इसके डिटेल को जान लेते हैं कि ये जो कटौती की जा रही है झारखंड बजट के आकार में दो हज़ार सात सौ छप्पन दशमलव नौ छः करोड़ की, तो राजस्व में कमी के कारण ये फैसला लिया गया है। राज्य सरकार ने आर्थिक कारणों से कर्ज के लक्ष्य में कटौती की है। राज्य सरकार के राजस्व में कमी आ रही है, इस कारण से आर्थिक कारणों को देखते हुए कर्ज के लक्ष्य में भी कटौती की जाएगी और साथ में जो बजट है झारखंड बजट उसमें भी कटौती की जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रधानमंत्री आवास योजना में कौन सा राज्य देश में सबसे बेहतर प्रदर्शन किया है? तो वो कौन सा राज्य है जो देश में सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है प्रधानमंत्री आवास योजना में? तो ये आंसर हो जाएगा झारखंड। झारखंड राज्य ने सबसे बेहतर प्रदर्शन किया है। थोड़ा सा हम लोग इसकी व्याख्या को देखें। झारखंड राज्य के प्रधान, प्रधानमंत्री आवास योजना में देश में सबसे बेहतर प्रदर्शन किया। देखिए थोड़ा सा डिटेल को हम लोग इस प्रश्न के माध्यम से जानेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रधानमंत्री आवास योजना में झारखंड का कौन सा जिला प्रथम और दूसरे स्थान पर रहा? वो कौन सा जिला है जो पहले और दूसरे स्थान पर रहा है प्रधानमंत्री आवास योजना में? तो ये है रामगढ़ और जामताड़ा बेहतर प्रदर्शन में। रामगढ़ और जामताड़ा जो है बेहतर प्रदर्शन में पहले और दूसरे स्थान पर रहा है। थोड़ा सा हम लोग इसके डिटेल को जानते हैं। देखिए, झारखंड के जिले देश के अन्य जिलों से अव्वल रहे हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना के टॉप ट्वेंटी जिलों में झारखंड के नौ जिले शामिल हैं। देखिए, पूरे भारत में टॉप ट्वेंटी जिले में केवल झारखंड से नौ जिले शामिल हैं। ग्रामीण विकास मंत्रालय के परफॉर्मेंस इंडेक्स में इन जिलों को दर्जा दिया गया है। कौन कौन से ये जिले हैं जो नौ जिले हैं जो शामिल हैं बेहतर प्रदर्शन में? तो ये है रामगढ़, जामताड़ा, ये पहले और दूसरे स्थान पे है रामगढ़ और जामताड़ा। बोकारो, पलामू, गिरिडीह, खूंटी, सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम और सिमडेगा। ये जितने ज़िले, ये सारे नौ ज़िले जो हैं, ये प्रधानमंत्री आवास योजना में बेहतर प्रदर्शन करने वाले टॉप ट्वेंटी ज़िलों में इन नौ जी, ये जो नौ ज़िले हैं ये शामिल हैं। इसी क्रम से होंगे ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन पहले और दूसरे स्थान पे रामगढ़ और जा, जामताड़ा का ये स्थान आता है। तो आज की क्लास में आपने जाना झारखंड के मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स जो July month के हैं और आप लोग मेरे टेलीग्राम के ग्रुप से जुड़ जाइए। यदि आपको इसके पीडीएफ चाहिए तो, चूँकि आज संडे का दिन है और आज के दिन मैं telegram group में पीडीएफ सेंड करती हूँ जो प्रैक्टिस सेट्स होते हैं उसके, तो आप सभी telegram group में जुड़ जाइए और वहाँ पर आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।